प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी तीन दिवस्य थाइलाइंड यात्रा से भारत लोटाए हैं प्ये मोदी ने कहा है RCEP समझो तक मौझूदा स्वरूप भारत की समस्याओं का समधान नहीं करता साथ ही कई मसलों पर भारत को भरोसा नहीं बिल पा रहा था ऐसे में सवाल ये भी एहम था कि भारत को RCEP समझोते में शामिल होने से क्या नुक्सान होते है बताया जा रहा है कि RCEP में जिन बातों पर भारत को भरोसा नहीं हुआ उनमें ही RCEP सदस्य देशों के साथ 105 बिलियन डॉलर का व्यापार घटा बाजार पहुँच पर भरोसे की कमी, नौन टैरिफ प्रतिबंदों पर असहमती और नियम के संभावित तो लंगन शामिल है वही चीन इसमें सबसी बड़ी वज़ा है अगर भारत समझोते की मांगों को मांज जाता तो 16 दिशों के बीच होने वाले इस समझोते से हमें फाइदा कम और नुक्सयान ज़ादा होता इस समझोते पर हस्ताक्षर नहीं करने का सबसे बड़ा कारण चीन के साथ व्यापार को बताया जा रहा है साथ ही इन पाँच कारणों की वज़ा से भी भारत ने हस्ताक्षर से दरकिनार किया पहला भारत अगर RCEP समझोता करता तो वो भारती बाजारों में सस्ते चाइनीज समान की भरमार होती दूसरा RCEP यानी शेत्रिय व्यापक आर्थिक भागिदारी में दस आसियान देशों के अलावा छे अन्य देश आउस्ट्रेलिया चीन भारत जापान न्यूजिलैंड और दक्षन कोरिया भी शामिल है समझोता करने वाले देशों के बीच मुफ्त व्यापार को बढ़ावा मिलता है लहाजा भारत समझोते में शामिल होने से चीन को भारती बाजार में पैर पसारने का अच्छा मौका दे सकता था तीसरा, RCEP में शामिल देशों के साथ भारत को आयाद जादा करना पड़ता समझोते में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है जिससे अगर आयाद बढ़ता है तो उसे नियंतरत किया जा सके यानी चीन या किसी दूसरे देश के साथ सामान को भारते बाजार में कितनी जगा देनी है ये बात सपस्ट नहीं थी चौथा कारण था टैक्स कटोती इस समझोते में शामिल देशों को एक दूसरे को व्यापार में टैक्स कटोती समेथ तमाम आर्थिक छूटते नहीं होगी लेकिन समझोते में नॉन टैरिफ रतिबंदों को लेकर कोई भरोसे मंद वादे की बात नहीं कही गई है पाच्वा कारण था वित्त घाटा RCEP में जो देश शामिल है उनके साथ भारत का व्यापार भी फायदेमन नहीं रहा है पिछले एक साल का वित्त घाटा 105 बिलियन डॉलर रहा है यानि इस लिहाज से भी भारत के लिए ये समझोता फायदेमन नहीं रहता इन मुख्य वजहों से ही भारत में RCEP का विरोध किया जा रहा था जिसके चलते मोधी सरकार ने आंतरे खितों का हवाला देते हुए खुद को RCEP से बाहर कर लिया